कभी नशे की लग्की वज़े से सड़क पर सोता था ये शख्स आज है करोडों का मालिक कौन कहता है आसमा में सुराख नहीं हो सकता एक पत्थर तो तबियत से उचालो यारो ये लाइन उस शख्स के उपर बिलकुल फिट बैठती है जिसके बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं इनकी जिंदगी मातर कुछ सालों में फर्ष्क से अर्ष तक पहुच गई तीन साल पहले लॉस एंजिलिस में रहने वाले खलील राप्ती ने अपना घर और सारी दौलत धवादी वो सडको पर सोकर राते गुजारनी पड़ती थी 1990 में खलील लॉस एंजिलिस आये थे शुरू में उन्होंने कार बेचने का काम शुरू किया लेकिन उन्हें ड्रग्स की लख लग गई इसके बाद उन्हें हिरोईन लेने की आदत पड़ गई और उनका काम में बहुत बड़ा घटा हो गया